जाहिन दोस्तों, आज के वीडियो में हम SBI Securities Trading Application के सारे features के बारे में step by step जानेंगे साथ ही मैं आपको live demo भी दिखाऊंगा कि इस app पर आप कैसे trading कर सकते हैं और उससे जूड़ी सारी details देने वाला हूँ तो वीडियो को skip मत करना वरना बहुत सी important चीजे miss कर जाएंगे और चैनल पर नए हैं तो subscribe करके bell icon को जरूर प्रेस कर लेना क्यूंकि मैं ऐसी ही informative वीडियो आप लोगों के लिए लाते रहता हूँ तो अगर आपने अपना account SBI Securities में open कर लिया है और उसका trading application जो आपको play store पर मिल जाएगा उसे download कर लेना है then SBI Securities के तरफ से जो id and password आपको दिया गया होगा उसे डाल कर आपको इसे login कर लेना है login करने के बाद आपको कुछ ऐसा user interface दिखाई देगा सबसे पहले मैं आप लोगों को इस app से जुड़े सभी features के बारे में बता देता हूँ ताकि आपको trading में कोई problem ना हो यहाँ पर नीचे में पहला option जो आपको you का दिखाई देगा इस पर click कर लेना है यहाँ पर आपको आपकी basic details दिखाई देगी जो आपने account open करते समय दी होगी जैसे आपका mobile number, email id, pen card number और आपका address यहाँ पर email address और mobile number के सामने pencil का sign दिया हुआ है इस पर click करके इसे change भी कर सकते हैं second option यहाँ account details का है जहाँ पर आप अपने demand account number और आपके account में लग रहे brokerage की details देख सकते हैं and third option है refer and earn का यहाँ पर आपको refer link मिल जाता है जिसे copy करके आप किसी को भी link share कर सकते हैं और यदि वो person आपके link से अपना account open करता है तो आपको उसके विहाप में reward भी मिलता है link का अगर आपको show नहीं कर रहा है तो उसे कैसे generate करना है इस पर मैंने एक अलग से separate video बनाया हुआ है आप video section में जाकर उसे देख सकते हैं और अगर आपने account अभी तक SBI Securities पर नहीं खोला है तो आप मेरे referral link से अपना account open कर सकते हैं क्योंकि इस video के through मैं एक परकार से आप लोगों को educate ही कर रहा हूँ तो उसके भिहाप में आप मेरा link use कर सकते हैं link आपको description box में मिल जाएगा यू के बाद यहाँ second option आता है portfolio का यहाँ पर आप अपने portfolio का overview देख सकते हैं आपका portfolio कितना plus या minus है वो सारी details आपको यहाँ दिख जाएगी just bagel में demate balance का option है यहाँ पर आपके demate account में कौन-कौन से share रखे हुए है उसकी details आप देख पाएंगे उसके bagel में unsettled stock का option दिया हुआ है यहाँ आप वो share की details देख पाएंगे जो आपने recent purchase किये हुए है और उनका settlement अभी तक नहीं हुआ है just bagel में report का option है जहाँ से आप अपने book profit and loss report capital gain and loss report देख सकते हैं बट अगर यह report आपको download करना है तो मैं आपको web logging suggest करूँगा यहाँ share projection report में आपको unsettled share ही दिखाई देंगे portfolio के बाद बारी आती है watch list की यहाँ पर आपको total 5 watch list मिल जाएगी जहाँ पर हर एक watch list में आप maximum 50 share add कर पाएंगे किसी भी share को अपने watch list में add करने के लिए यहाँ पर search and add का option दिया हुआ है आपको उसपे click कर लेना है then जिस भी share को आप अपने watch list में जोडना चाहते हैं उसे यहाँ पर search कर लेना है and then plus पर click कर देना है ऐसा करते ही आपका share आपके watch list में add हो जाएगा यहाँ पर उपर में pencil का option दिया हुआ है जिस पर click करके आप अपने watch list का name change कर सकते हैं और अपने watch list में add share को delete भी कर सकते हैं pencil के बगल में notification bar का sign दिया हुआ है जिस पर click करके आप daily trading call यहाँ से देख सकते हैं watch list के बाद order book में आ जाते हैं यहाँ पर first option है orders में आप अपने pending orders देख पाएंगे just bugle में trades का option है जहां आपके executed order show करेंगे just bugle में today's position का option मिलेगा जहाँ पर आप अपने current day में जो भी trade किये होंगे उसकी details देख पाएंगे and last carry forward positions अगर आपने future and option में या फिर currency में कोई trade लिया हुआ है और उसे carry किया हुआ है तो उसकी details आप यहाँ पर देख पाएंगे इन सब के अलावा यहाँ पर menu bar में भी कुछ options दिये हुए हैं तो हम उस पर भी एक नज़र डाल लेते हैं first है limit यहाँ पर आपके account में कितना fund available है और आपको कितना margin मिल रहा है उसकी detail मिल जाती है then menu bar में second option आता है transfer oblique withdrawal funds का किसी भी share में invest या फिर trading करने के लिए आपके trading account में fund होना जरूरी होता है तो यहाँ से आप अपने saving account से fund को trading account में transfer कर सकते हैं उसके लिए आपको यहाँ पर amount डाल लेना है then pay mode select कर लेना है and then आपको confirm कर देना है just side में withdraw का option दिया हुआ है जिसके through आप अपने trading account में free पड़े हुए balance को अपने saving account में वापस ले सकते हैं just bugle में transfer history दी हुई है जहां से आप अपने account में हुए fund transfer and withdrawal की पूरी details देख सकते हैं menu बार में फिर से आ जाना है यहां third option दिया हुआ है e pledge का तो सबसे पहले आपको बता दू कि e pledge होता क्या है e pledge means अपने share को अपने broker के पास गिर्वी रखना ताकि उससे मिले हुए margin का use आप daily trading के लिए कर पाएं बट e pledge करने पर आपको per order 12 रुपए का charge भी देना होता है e pledge के just नीचे है un pledge means अगर आपको trading के लिए margin की जरूरत नहीं है तो आप अपने pledge किये हुए share को un pledge कर सकते हैं उसके बाद बारी आती है positions demand balance and share projection report की जिसके बारे में हम पहले ही बात कर चुके हैं just in के नीचे IPO का section है जिसके तुरू आप IPO में भी app की मदद से apply कर सकते हैं उसके उपर भी मैंने एक separate video बनाया हुआ है आप video section में जा कर उसे भी देख सकते हैं IPO के नीचे fixed income का option है जिसके तुरू corporate FDs, bonds, gold bonds and OFS इन में भी invest कर सकते हैं next option trade history का है यहां से आप अपने account में हुए previous trade की history date wise and script wise देख सकते हैं इसके बाद option आता है ledger report का जहां पर आप अपने account का ledger date wise and segment wise भी देख पाएंगे then manage alert यहां पर आप किसी भी share में alert लगा सकते हैं and last contact us में जाकर आपको इनकी mail ID and आपके relationship manager का number मिल जाएगा जिससे आप इन्हें contact कर सकते हैं तो अभी तक हमने almost सभी features को cover कर लिया है and अब मैं आप लोगों को बताऊंगा कि trading कैसे करना है order कैसे लगाना है सभी अलग-अलग order का क्या मतलब है दोस्तो अभी तक की video अगर अच्छी लगी हो तो एक like जरूर कर देना trading के लिए हमें watch list पर आ जाना है और आपको जिस stock में trading करनी है उसे add कर लेना है then उस stock पर click कर लेना है click करने पर यहां सबसे उपर में आपको stock का price दिखाई देगा then नीचे में quotes का option आएगा उस पर click करके आप stock की market depth and उससे related और भी details देख पाएंगे जैसे की stock का open price, close price, high price, low price और भी बहुत कुछ just bugle में यहां पर आपको view chart का option भी मिल जाता है जिस पर click करके आप किसी भी particular stock का chart भी देख पाएंगे और उसे analyze कर पाएंगे किसी भी stock को buy करने के लिए आप simply buy के उपर click करेंगे click करते ही आपको यहां product में 4 option दिखाई देंगे delivery, intraday, e-margin and cover order ये portion आपको ध्यान में रखना है because maximum लोग यहीं पर गल्ती करते हैं delivery means आपके पास जितने भी पैसे हैं आप उतने के share purchase करेंगे और उसे अपने हिसाब से जब चाहे sell करते हैं second है intraday इसमें आप share को buy करेंगे और उसे same day में ही 3 बच के 10 मिनट के पहले sell करना जरूरी होता है otherwise वो खुद auto sale हो जाता है third है e-margin इसमें आप अपने share को pledge करके उससे जो limit मिलती है उसका use intraday और delivery trading दोनों के लिए कर सकते हैं e-margin में आप stock को maximum 30 days के लिए ही hold कर पाएंगे उसके बाद ये auto sale हो जाएगा या फिर आपको अगर इसे hold करना है तो 30 दिनों के अंदर आपको require fund deposit करना जरूरी होता है लेकिन यहाँ एक छोटा सा drawback भी है कि e-margin को use करने पर आपको जो brokerage लगता है वो ज़्यादा लगता है around 0.50% and last है cover order जिसमें आप किसी भी share में जब buy या sell का order लगाते हैं तो आपको stop loss भी साथ साथ लगाना जरूरी होता है अब यहाँ पर price के बगल में market order दिया हुआ है अगर आप इसे select करते हैं तो आपका order market price में purchase या फिर sell होगा बट अगर आप इसे select नहीं करते तो आप अपने according किसी भी stock में buy या sell का price उट से set कर सकते हैं नीचे option है validity का तो आप जब इसे day select करते हैं तो आपका order जिस दिन आप order लगाते हैं उस पूरे दिन के लिए रहता है वहीं जब आप IOC select करते हैं तो आपका order immediate or cancel में चले जाता है means order execute हुआ तो ठीक otherwise वो तुरंद cancel हो जाता है last option है GTD का जिसे select करके आप अपने order की life one month तक बढ़ा सकते हैं means आपका order एक महीने तक active रहेगा जब तक वो execute नहीं हो जाता एक महीने के बाद ये auto cancel हो जाता है तो I hope कि आप लोगों को ये सारी चीजे clear हो गई होगी अब मैं आपको stock को buy करके दिखा देता हूँ इसके लिए आपको सबसे पहले product type select कर लेना है then quantity डाल लेना है जितना share आप buy करना चाहते है then आपको price डाल लेना है अगर आपको market price में purchase करना है तो इसे select कर लेना है then finally buy के उपर आपको click कर लेना है and इसे confirm कर देना है आप देख सकते हैं कि यहाँ पर हमारा order successful हो गया है आप इसे order book and today's position में भी check कर सकते हैं आपके position पर कितना profit या loss हो रहा है यहाँ पर update होता रहेगा अब इसमें stop loss कैसे लगाना है वो बता देता हूँ इसके लिए हमें stock पर click कर लेना है then sell के ओपर click कर लेना है then quantity डाल कर जिस भी price में आपको stop loss लगाना है वो डाल लेना है यहाँ पर price और trigger price दो option दिये हुए है तो यहाँ पर price को आपको trigger price से कम रखना है जैसे कि आप अगर trigger price 515 पर रख रहे हैं तो price को आपको 514 रुपए पर रखना है stop का price trigger price पर जैसे ही पहुंसता है आपका stop loss order active हो जाता है इतना करने के बाद sell पर click कर देना है आपका stop loss order लग जाएगा जिसे आप order book में जाकर भी देख सकते हैं लेकिन अगर आप अपने stop का target price लगाना चाहते हैं तो आपको simply sell के उपर click कर लेना है then limit order में quantity and अपने target price को डाल कर sell के उपर click कर देना है आपका order लग जाएगा अब मैं आपको market में इस stock को sell करके भी दिखा देता हूँ इसके लिए आपको same stock जो आपने purchase किया हुआ है उस पर click कर लेना है then sell के उपर click कर लेना है then quantity डाल कर sell पर click कर देना है आपका stock sell हो जाएगा आप इसकी details trade book में भी देख सकते है और today's position में जाकर profit and loss भी देख सकते है तो I hope कि इस वीडियो में मैंने सारे functions cover किये है बट फिर भी अगर कुछ रह गया हो तो आप लोग comment box में comment कर सकते है मैं वहाँ पर आप लोगों को reply कर दूँगा फिलाल वीडियो में आज इतना ही वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो को like करे, comment करे, subscribe करे और दोस्तों के साथ जरूर शेयर करे जय हिन, जय भारत